नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी Glows पर। दोस्तों, वाकई में आज गजब का स्टैंड लिया है भारत ने। भारत का जो स्टैंड है Pakistan में जाकर और उसको हड़काना, Pakistan को आज अपनी औकात जो है वो पता लग गई है कि आखिरकार ये जो Pakistan है उसकी कोई हैसियत नहीं है। जिस तरीके से हमने इंडिया को वहां पर जाकर रिप्रेजेंट किया है वो बड़ा जबरदस्त है। रिसेंटली जयशंकर जो है उन्होंने कहा है कि हम लोग OBOR one belt one road जो इनिशिएटिव है चाइना का, इसको कंडेम करते हैं और इसको अपोज करते हैं, क्योंकि इसने हमारी सॉवरेनिटी जो है इसको कहीं ना कहीं खराब किया है, कहीं ना कहीं उसके ऊपर ये प्रहार कर रहा है, अटैक कर रहा है, इसलिए हम लोग इसका अपोज करते हैं। देखिए, जयशंकर भारत के लिए एक ऐसे विदेश मंत्री हैं जिनको काफी सलाह की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये खुद ही अपने डिसीजंस को वहां पर जाकर बना लेते हैं और उनके डिसीजंस जबरदस्त होते हैं, इस चीज के लिए जाने जाते हैं। मुझे आज भी याद है कि मैंने छह महीने पहले एक लेक्चर को कवर किया था जब ये यूएसए के अंदर गए थे। डोनाल्ड जो बाइडेन से इनकी मुलाकात थी। मुलाकात के समय जब ये वहां पर गए तो जो बाइडेन ने जब इनको कहा था ये जो खालिस्तानी है इनके ग्रुप के बारे में, तो जयशंकर ने साहब ने ये कह दिया था कि भाई देखिए, आप इसको अपने ऊपर हैंडल करिए, आपने ही इसको पनाह दी है। जिस तरीके से आप कनाडा को हेल्प कर रहे हैं, हमसे सबूत मांग रहे हैं, अब आप लोग अपने अपने ऊपर देख लीजिए इसको, हमें कोई लेना देना नहीं है इससे। बड़ा गजब का उनका उस समय स्टेटमेंट आया था। और यूएन में जाकर रिसेंटली हमने Pakistan को हड़काया ही है। एससीओ से अब विदा ले चुके हैं, बोला हम एससीओ से विदा लेते हैं। 15 और 16 अक्टूबर को एससीओ की मीटिंग Pakistan के अंदर हुई थी और उस समय जयशंकर जो हैं उन्होंने जबरदस्त अपने स्टेटमेंट्स दिए थे। तो वहां से इनकी रवानगी हो चुकी है, डिपार्ट फ्रॉम इस्लामाबाद। उनका ये ट्वीट आप लोग देख सकते हैं। Thank पीएम सीएम, यानी कि शहनवाज की बात है, ठीक है। और भी कई को ये थैंकफुल जो है वो कह रहे हैं हॉस्पिटैलिटी के लिए, है ना। खैर वो फॉर्मेलिटी जो है वो करनी ही पड़ती है। उसके बाद में मैंने कल आपको ये फोटो दिखाई थी, जैसे ही प्लेन में से उतरते हैं, मतलब जब जिस समय गए थे Pakistan के अंदर, तो शुरुआत के अंदर इन्होंने ये ट्रांसपेरेंट चश्मा जो है वो लगा रखा था, उसके बाद में चेंज कर लिया, गोगल्स पहन लिए, बोला अब मैं उस देश के अंदर हूं जहां पर मुझे अपना नजरिया बदलने की जरूरत है। इस चश्मे के अंदर जो लेंसेस लगे हुए हैं वहां पर साफ दिखाई देता है कि ये आतंकवादी है। समझ रहे हैं आप लोग? तो आतंकवादी देश को आतंकवाद की नजर से देखना ही ठीक होता है। Pakistan के अंदर जो पीएम है वो ये सोचते हैं कि देखो हम तो शांति चाहते हैं। ये हमेशा क्या कहते हैं, जैसे अभी एससी की मीटिंग में क्या कहा, हम शांति चाहने वाले देशों में से हैं, हम अपने देश के अंदर शांति चाहते हैं। लेकिन ये शायद ये नहीं समझते कि इनके देश में चल क्या रहा है। एबटाबाद के अंदर जब लादेन को पकड़ा गया था उस समय Pakistan ने कुछ भी नहीं बोला यूएसए को, क्योंकि Pakistan को यह पता था कि अगर मैंने कुछ कहा तो यूएसए जो है वो कभी भी हमारा साथ नहीं देगा। तो इनको ये फिक्र नहीं है कि इनके देश के अंदर क्या चल रहा है। जयशंकर जो है वो पहुंचे थे भारतीय दूतावास के अंदर और वहां पर जाकर एक पेड़ भी जो है लगाया।
जयशंकर इतने ज़बरदस्त हैं, हो सकता है कि इस पेड़ के अंदर ऐसे सेंसर्स लगे हुए हों कि Pakistan की पूरी खबर इस पेड़ के माध्यम से इंडिया पहुँच जाए, कुछ भी हो सकता है। जब अजीत डोभाल पहुँच जाते हैं Pakistan के अंदर और Pakistan का जो एटॉमिक रिसर्च सेंटर था उसके बाहर वो बैठकर भिखारी की तरह भीख मांग सकते हैं। और वहाँ पर सामने जब नाई की दुकान थी एटॉमिक रिसर्च सेंटर के, और वहाँ पर वो ऑफिसर्स कटिंग करवाने के लिए आते थे तो उनके बालों के सैंपल्स उन्होंने इंडिया के अंदर भिजवाए थे। यहाँ तक हमारी पहुँच थी। और उससे हम लोगों को पता लगा था कि ये कहीं ना कहीं रेडिएशंस का शिकार हुए हैं, ये बाल उसके अंदर ट्रेसेस मिले हैं और Pakistan जो है एटॉमिक न्यूक्लियर रिसर्च जो है वो कर रहा है। तो यहाँ तक हमारी पहुँच है। ये पेड़ तो बहुत छोटी बात है हमारे लिए। चलिए बात करते हैं हम लोग टॉपिक के ऊपर। देखिए रिसेंटली क्या हुआ है। एससीओ के अंदर एससीओ की स्थापना जो है एस्टेब्लिशमेंट 2001 को किया गया था और तब से लेकर अब तक इसके अंदर 10 देश शामिल हो चुके हैं। बेलारूस और ईरान को रिसेंटली इसके अंदर शामिल किया गया था। ठीक है? तो भारत जो है, भारत की इकोनॉमी के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो भारत इसमें सेकंड नंबर पर आता है और पहले नंबर पर चाइना आता है। बाकी सब, Pakistan देखिए खुद 374 बिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी के साथ में लगभग नवे नंबर पर है। उसके बाद में केवल और केवल बेलारूस ही इसके अंदर बसता है, ठीक है? और भी कई कंट्रीज़ है छोटे मोटे देश यहाँ पर भी हैं, लेकिन वाकई में अगर भारत चाहे तो वो बहुत कुछ यहाँ पर फेरबदल कर सकता है। इस ग्राफ को हम लोग, इस मैप को आप लोग देखिए, हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे। देखिए, जब भी हम लोग OBOR की बात करते हैं OBOR की बात करते हैं तो चाइना का एक इनिशिएटिव है जिसको 2013 के अंदर शुरू किया गया था। चाइना ये चाहता है कि दो हज़ार उनचास तक हम लोग पूरे एशिया के अंदर, पूरे यूरोप के अंदर और अफ्रीका से कनेक्टिविटी बनाएँ, चाहे फिर वो रोड के माध्यम से हो, रोड से कनेक्टेड हो, या फिर वो सी रूट हो, कैसे भी हो, हमको एक कनेक्टिविटी जो है अफ्रीका, एशिया और यूरोप के बीच में बनानी है। ये चाइना का इनिशिएटिव था। चाइना ने अपने फ्रीडम को हासिल किया था 1949 के अंदर और उसका ये इनिशिएटिव था, वो चाहता था कि दो हज़ार उनचास तक, 100 साल पूरे होने तक हम लोग इस OBOR को कंप्लीट कर दें। भारत के बहुत सारे पड़ोसी देश जो इसके अंदर शामिल हो चुके थे, बांग्लादेश को ऑफ़र दिया गया था, बांग्लादेश ने ठुकरा दिया, बोला नहीं OBOR के अंदर हम लोग शामिल नहीं होंगे। मलेशिया इससे बाहर निकल गया था, इटली ने ज्वाइन किया, वापस से बाहर निकल गया। तो मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। अच्छा, एक पॉइंट मैं कहना चाहूँगा, अगर भारत इसके अंदर शामिल होता है OBOR के अंदर, तो भारत को बेनिफिट क्या हो सकता है? भारत को केवल और केवल एक ही बेनिफिट है कि भारत OBOR के तहत एशियन जो कंट्रीज़ हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, उनके साथ में कनेक्टिविटी बढ़ जाएगी और कनेक्टिविटी बढ़ने से थोड़ा बहुत ट्रेड जो है वो बढ़ सकता है, बस इतना ही है। लेकिन हमारी सॉवरेनिटी खतरे के अंदर है। अगर आज हम लोग OBOR को ज्वाइन करते हैं तो सबसे बड़ा खतरा क्या है कि हमको सीपीईसी को भी ज्वाइन करना पड़ेगा, China Pakistan economic corridor. China Pakistan economic corridor जो है वो पीओके से गुजरते हुए कहाँ तक पहुँच रही है? Pakistan के कराची तक पहुँच रही है, पहुँच रही है ये, ठीक है, ये कॉरिडोर। अगर हम लोग OBOR को ज्वाइन करते हैं तो ये तो मान के चलिए कि हमको सीपीएससी को भी ज्वाइन करना पड़ेगा, जो कि हमारी सॉवरेनिटी के लिए कहीं ना कहीं खतरा है। आज हमसे बिना पूछे ही हमारा लैंड का यूज़ यहाँ पर किया जा रहा है। चाइना ने और Pakistan ने मिलकर एक कॉरिडोर यहाँ पर बनाया है है ना, ठीक है, लेकिन अभी रुका हुआ है। लेकिन अगर हम लोग OBOR को ज्वाइन करते हैं तो कहीं ना कहीं सीपीईसी के लिए भी एक परमिशन जो है मिल जाती है। दूसरी बात, हमारे जितने भी पोर्ट्स हैं इनका इस्तेमाल चाइना करेगा, और अगर इन पोर्ट्स का इस्तेमाल वो चाइना करेगा तो अपने हिसाब से वो कंट्रोलिंग यहाँ पर करेगा। क्या सामान आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, इस पर कंट्रोलिंग जब चाइना की हो जाएगी तो फिर हम कहाँ जाएँगे। तो OBOR हमारे लिए बहुत घातक सिद्ध होता है। मालदीव्स की हालत देख लीजिए, मालदीव को इतना कर्ज दे दिया, Pakistan को इतना कर्ज दे दिया कि वो आज कर्ज का ब्याज भी नहीं चुका पा रहे हैं। चाइना ये कह रहा है कि 2025 तक ब्याज जो है वो चुका देना है चुपचाप। किसको कह रहा है ये? ये कह रहा है मालदीव्स को। यहाँ तक कि जो वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, उन्होंने भी किसको दिया है कर्ज? मालदीव्स को दिया है। अब मालदीव पूरा खतरे में। आईएमएफ ने इसको डेडलाइन दे दी कि 2028 तक हमारे जो जो पैसा दिया है उसका ब्याज, उसका इंटरेस्ट जो है वो आ जाना चाहिए। ऐसी धमकियाँ जब किसी देश को मिलती हैं तो वो देश कभी ग्रो नहीं कर पाता है। और यही हालत है जो कि आज OBOR को ज्वाइन कर चुके हैं। तो बेसिकली इस मैप को आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आपको OBOR समझ में आएगा कि चाइना जो है वो रोड कनेक्टिविटी के थ्रू एशिया और यूरोपियन कंट्रीज को एडजॉइंट कर देगा। साथ ही के अंदर सी रूट जो है वहाँ पर कई सारे कंट्रीज को कनेक्ट करते हुए ये पहुँचना चाहता है अफ्रीका के अंदर और यूरोप के अंदर, ठीक है। तो ये सी रूट है, है ना, लैंड रूट है, या सिल्क रूट हम लोग पहले देखते थे। सिल्क रूट बहुत पुराना है, तो सिल्क रूट का ही वो इस्तेमाल करना चाहता है। इसलिए भारत ने एससीओ की मीटिंग के अंदर OBOR को अपोज कर दिया है कि हम लोग इसका अपोज करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये तमाम देशों को एक डेट ट्रैप ट्रैप के अंदर, मतलब कर्ज देने के जाल के अंदर फंसाने की एक टेक्निक है। पहले ये जाल में फंसाते हैं मछली को और उसके बाद में उसको तड़पाते हैं। और अगर हमने OBOR को ज्वाइन कर लिया तो फिर सीपीईसी हमारे लिए कोई महत्व नहीं रखेगा, उसको भी हमको फिर परमिशन देनी ही पड़ेगी। तो आज जयशंकर ने बहुत गजब के स्टैंड्स लिए हैं Pakistan में जाकर। मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि पिछले नौ साल के अंदर या लगभग ये मान के चलिए कि पिछले पंद्रह सालों के अंदर एकमात्र विदेश मंत्री ऐसे हुए होंगे जिन्होंने Pakistan को इतनी खरी खोटी सुनाई है उसके देश में जाकर। गजब स्टैंड है इनका, ठीक है। वाकई में आप लोग क्या कहते हैं इनके बारे में, मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। अब जयशंकर ने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि ठीक है, जो और भी देश है, ईरान है, किर्गिस्तान है, कजाकिस्तान है, Pakistan है, खैर Pakistan तो है ही है, ठीक है, तजाकिस्तान है, बेलारूस है, इनको कहा है कि आप भी जो है वो बेसिकली जो OBOR को सपोर्ट करते हैं, इसको क्या कीजिए, इसको अपोज कीजिए, इनसे भी ये कहा है। तो अब आपकी क्या राय है, मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि शंकर जो है, एज ए शंकर, वो किस तरीके के विदेश मंत्री साबित हो रहे हैं भारत के लिए। आप लोग हमारे 100 डेज़ के चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। चैलेंज कूपन कोड आप लोग को यूज़ करना है, इसकी मदद से आप लोग को डिस्काउंट प्राइस में अवेलेबल हो जाएगा। इसके साथ में ही आप लोग 175 डेज़ का हार्ड चैलेंज भी ले सकते हैं। 100 दिन अभी हम लोग कर रहे हैं और 75 आप लोग कर सकते हैं। जीके जीएस के लिए हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस की क्लासेस आप लोगों के लिए चल रही है। आप लोग ज़रूर जो है इस बैच को ज्वाइन कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।